Hello everyone, welcome back to Daily Digest. मेरा नाम अपर्णा अमन है। इस वीडियो में जिस हम टॉपिक की बात करेंगे वो हमारे लिए काफ़ी खुशी का विषय है। खुशी का विषय इसलिए कि भारत में जो मातृत्व मृत्यु दर है, मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट, वो जो है काफ़ी ज़्यादा घट गया है और अभी जो है ये 97 पर लाख लाइव बर्थ हो गया है 2018 से 20 के दौरान। देखिए, मातृत्व मृत्यु दर या मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट, ये जो टर्म है ये एक ऐसे सिचुएशन के लिए यूज होता है जब जो है जन्म के दौरान माँ की मृत्यु हो जाती है। कई सारे ऐसे कॉम्प्लिकेशंस होते हैं जिनकी वजह से जब एक वुमेन प्रेग्नेंट होती है और जब तक वो बच्चे को जन्म देती है तब तक कॉम्प्लिकेशन के कारण उसकी मृत्यु हो जाती है। और भारत में ये पहले बहुत ज़्यादा था, बहुत सारे जो है प्रोग्राम्स चला के, स्कीम्स का उपयोग करके जो है इसको यहाँ तक घटाया गया है। सो, ये करंट बीजेपी गवर्नमेंट के जो कैप है उसमें एक और फेदर इंक्रीज कर दिया है इसने, क्योंकि मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट जो है वो 100 के नीचे आ गई है 97 पे। पीआईबी पे जो है एक स्टेटमेंट सरकार ने रिलीज किया है जिसमें बताया गया है कि मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट जो है वो 97 पर लाख पर घसक के आ गई है, ठीक है। और इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट स्टेट है वो सबसे ज़्यादा केरला है, क्योंकि इसमें अभी मातृत्व मृत्यु दर केवल 19 है, ठीक है। और गवर्नमेंट ने कई सारी स्कीम्स आपको पता है, जैसे जननी सुरक्षा, शिशु सुरक्षा कार्यक्रम, जननी सुरक्षा योजना और ऐसे बहुत सारे स्कीम्स चला रखे हैं जो माता के गर्भवती होने से लेके और उसके बाद बच्चा होने से और बच्चे के बड़े होने तक वो माता और बच्चे को हर तरह की तरह से जो सुरक्षा प्रदान करता है, चाहे वो वैक्सीन्स की मदद से हो, फूड की मदद से हो, न्यूट्रिशन की मदद से हो या किसी भी तरीके से। आइए और जानते हैं कि ये बाकी स्टेट्स का जो है क्या हाल रहा और मातृत्व मृत्यु दर में कौन से ऐसे राज्य या केंद्र शासित प्रदेश हैं जिनकी स्थिति अभी भी खराब है। सो मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट हम जानते हैं कि घट के अभी 97 पे आ गया। कमेंडेबल इसलिए है क्योंकि 2014 से 16 के बीच में ये 130 था। दो साल या चार साल के दौरान ये घट के 97 पे आ गया, ठीक है। और ये जो जारी किया गया है डाटा, ये office of registrar general of India के द्वारा जारी किया गया है, ठीक है। इसके अनुसार असम अभी एक ऐसा राज्य है जहाँ मातृत्व मृत्यु दर एक सौ पंचानवे है। वहीं दूसरी तरफ केरला है जहाँ ये केवल 19 है, जो कि पूरे भारत में सबसे कम है। ठीक है, अब जो यूनियन हेल्थ मिनिस्टर है हमारे अभी मनसुख मांडविया, इन्होंने इसका श्रेय जो है अभी करंट गवर्नमेंट नरेंद्र मोदी जी की जो सरकार है इनके द्वारा लिए गए इनिशिएटिव्स को दिया है। क्या क्या इनिशिएटिव, जैसे जननी शिशु सुरक्षा योजना, जननी सुरक्षा योजना, पोषण अभियान, आशा कार्यक्रम, एएनएम कार्यक्रम, फिर सभी के लिए इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी की व्यवस्था, एम्बुलेंस की व्यवस्था, गर्ल चाइल्ड होने पे इंसेंटिव देना, और भी कई सारे ऐसे चीज़ें हैं, कई सारे ऐसे स्कीम्स हैं जिसको करंट गवर्नमेंट ने सिर्फ इसलिए लॉन्च किया है कि मातृत्व और मात मदर और चाइल्ड इनको किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम ना हो और ये दोनों ही गर्भावस्था से लेके जन्म के बाद तक भी सुरक्षित रह सके। ठीक है, और क्या जारी किया गया है? सो Maternal Mortality रेट में असम सबसे पीछे है। इसके बाद जो है आपको मध्य प्रदेश आता है जहाँ ये 173 है, और तब तीसरे नंबर पे उत्तर प्रदेश आता है जहाँ एक सौ सड़सठ है। ये सीक्वेंस याद रखिएगा, असम एक सबसे टॉप पे है, एक सौ पंचानवे है यहाँ, ठीक है। फिर आपको आता है मध्य प्रदेश जहाँ एक सौ तिहत्तर है ये अभी, और बाद में यूपी आता है एक सौ सड़सठ पे। वहीं दूसरे तरफ जो मैं टॉप परफॉर्मिंग स्टेट्स की बात करूं तो केरला सबसे ऊपर है जहां 19 ही है, इसके बाद महाराष्ट्र आता है जहां 33 है, और फिर तेलंगाना यहां जो है 43 है। अब ये जो मातृत्व मृत्यु दर को घटाने की बात है, ये कोई नई बात नहीं है, इसका बहुत पहले से ही जो है एक लक्ष्य निर्धारित किया गया है। जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं जो कि सेट किए जा गए थे नेशंस के द्वारा, आपको पता है कि 18 जो है एमडीजीज थे मिल, अ, उसके बाद उसके तहत जो है 169 एसडीजीज को जो है टारगेट किया गया था। तो ये टारगेट 3.1 का हिस्सा है, ठीक है, जिसमें ये कहा गया है, जिसका ये एम है कि मातृत्व मृत्यु रेशियो को जो है 70 प्रति लाख से भी कम कर देना है, ठीक है। और भारत जो है इसकी तरफ तेजी से आगे बढ़ रहा है, जो कि हमने देखा कि 14 से 16 के बीच में जो है 130 था और 18 से बीस, 20 के बीच में जो है ये घट के 96 पर आ गया है, जो कि काफी ज्यादा जो है गर्व की बात है। अब मैं आपको बात करूं कि मातृत्व मृत्यु क्या है, मैटरनल मोर्टेलिटी है क्या, तो डब्ल्यू एच ओ इसके बारे में बात करती है।
WHO कहती है कि किसी भी माता का मृत्यु हो जाना, कब, या तो वो प्रेगनेंसी गर्भवती है या प्रेगनेंसी खत्म करने के 42 दिन के भीतर उसका निधन हो जाता है, ठीक है। वही और भी कोई कारण जिससे प्रेगनेंसी में किसी भी तरह की मुसीबत होती है, ठीक है, कोई मैनेजमेंट में गड़बड़ी होती है, न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता, या कोई मेडिकल सिचुएशन ऐसी है जो टाइम से क्योर नहीं हो पाती है, इन सभी के कारण अगर किसी माता की मृत्यु हो जाती है तो इसको मातृत्व मृत्यु कहते हैं। लेकिन याद रखिएगा, इसमें एक्सीडेंटल और इंसिडेंटल इश्यूज नहीं रखे गए। अचानक से जैसे गिर गई माँ, ठीक है, जिसमें माँ और बच्चा दोनों मर गए, कोई कार एक्सीडेंट हो गया या किसी भी तरह का हादसा हो गया, उस हादसों से हुए मृत्यु को इसमें इंक्लूड नहीं किया जाता है, ठीक है। अब अगर मैं office of registrar general of India की बात करूं जिसने ये डाटा रिलीज किया है, तो ये जो ऑफिस है ये मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर आता है, जो कि आपके देश में पॉपुलेशन सेंसस, जो जनसांख्यिकी की गणना होती है, उसका कार्य करते हैं। वहीं जितना भी मॉनिटरिंग ये करती है कि कितना जन्म हुआ, कितना मृत्यु हुआ एक प्रदेश में। इसके साथ ही जो अनुमान है, पूर्वानुमान कि फर्टिलिटी कितनी रहेगी, मोर्टेलिटी कितनी रहेगी, ये सभी का काम भी यही करती है office of the registrar general of India. So याद रखिएगा, ये जो डाटा पब्लिश की गई है वो इसी ऑफिस के द्वारा की गई है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंदर आती है, ठीक है। और इसके अनुसार अभी भारत की मैटरनल मोर्टेलिटी रेट या मातृत्व मृत्यु दर जो है वो छियानवे प्रति लाख पर आ गई है, जो कि काफ़ी एक सराहनीय बात है। इस विषय में इतना ही था, धन्यवाद।